वीडियो में दो इंपोर्टेंट जॉब अपडेट्स आपसे शेयर करूँगा सबसे पहले हम यहां पर बात करेंगे सेंट्रल बैंक आफ इंडिया की तरफ से वेकेंसिस निकाली गई है कि पांचछ हजार यहां पर वेकेंसिस के बार में लिखा गया है और इबस तारी के हां इंडिया करने के ताइम कमा अपके पास चैंट्रल बैंक अफ इंडिया की बात करेगे इनพे cooking करे है है देखो अगर हम बात करेंगे region wise vacancies बात करें गुजरात में 13 vacancies देखने को मिल रही है है इस तरह से अगर हम चलते जाएंगे अगर हम specially जम्मो कश्मीर पर focus कर लेते हैं यहांबर क्योंकि मैंने आपको बताया आपको मैं अल्टरेट बताते जाओंगा जैके सिस्पी का क्या क्या अल्टरेट रहता है तो वह अल्टरेट में आप से मैंसा शेयर करता हूंगा तक कि जब यह स्चुशन आहला तसे बने वह जम्मो कश्मीर के आपक इस अधिक पर अप्लाई कर पे करके वहां पर ध्यान से आप उसलिए त्यार ही कर वहां पर अगर आप अगर हो सो तो जॉब यप को मिल जाग अगर भानत करोगे तो तो यहांबर जम्मो कश्मीर के section पर अगर आप आओ तो 26 vacancies आपको यहांपर देखने को मिलेंगे केंपर 150 के पर 108 502 vacancies यहांपर देखने को मिल रही है अबर 342 हैं लेकि जम्मो कश्मीर वे section पर जब आप आजाओगे तो यहांपर total vacancies 26 है जाना जितना स्क्रीन भी स्क्रीन भी अब इस पर देडेल में डिसक्स नहीं करेंगे क्योंकि आपको समझागा 26 वेकंशी जी फिर भी जो यहां पर एप्लाई करना चाहता है इंट्रसीड है वो यहां पर एप्लाई जरूर करेगा एज लिमिट की बात करें ब्लक एप्लाई कर साल तक है अगर आप濡िड हो तो ही आपको एप्लाई कर सकतो इह अगर को ऒुड रही है आप यहां पर अपयº कर सकति और बागी यह contract basis पे जौब है यहां पर आपको स्टाइपमेंट मिलेगो जदा नहीं मिलने वाले कभी 10,000 कभी 12,000 कभी 15,000 इस तरह का परमत आपको स्टाइपमेंट यहां पर मिलने वाला है तो जो यहां पर इंट्रेटों के अप्लाई करना चाहेंगा वह ज़रूर अप्लाई कीजेगा बागी मिलने चलता हूं दूसरी तरफ आपको शिफ्ट करता हूं इस वीडियो को में पर रुपस आपको इस जॉब अपडेट पर राना था जो था ससी के फेज 11 की वेकेंसीज म मैं आपको स्टार्टिंग से कहता हूं और फिर से बोलूँगा जो फेज 11 के वेकेंसीज हैं आपको यहां पर एप्लाई करना चाहिए क्योंकि एप्लिकेशन फी मैक्सिमम हंड्रेट रुपीज एप्लिकेशन फी है और जो बाकी कैटेगरी की बात करेंगे वोमें की बात क सब्सक्राइब करने वाला है एंप्लाइब करने का बैनिफिट क्या होगा 27 तरीक तो आप अप्लाई कर सकते हो आज 21 तारीक है एक दो दिन ही अप्लाई करो किसी तरीके से बादें प्रोब्म को आने वाली है और आपको एक्जाम के बार में देखो गया आप यहां पर तो एक्जाम आपको जुन जुलाई के मन्थ में होने वाला है अगर अगर आप एक तरस ऐसा अल्टरेटी लेकर चल रहे हो तो इसके बाद जो फिर से आएगा graduate होला MTS का यह 12th पास्क वला अगर तीन मेनों में तीनों फॉर्म निकल जाएंगे तो आप इनके त्यारी करोगे आपको और अच्छा positive sign मिलेगा क्योंकि आपने पहले से त्यारी कर लिया है तो इसमें बहुता हेल्प मिल जाएगी और इसके त्यारी करोग बार वी वालों के लटा से तीस वाली भी है वैसे ग्रैजुट वालों के तीस तक की वेकेंसिस भी है अगर relaxation वगरा है category तो relaxation वगरा भी है अगर इस age living में फॉल करते हो तो मैं आपको बूलूँगा ज़रूर आपको यहां पर apply करना चाहिए यह दोनों ही notification जो है वो मैं कितनी पोस्ट वहां पर हैं कौंसा department रहने वाला है एक image क्या है वह सब कुछ आपको यहां पर देखने को मिल जगा देखो जैसे यहां पर आपको देखने को मिल रहा है एससे के ज़रूर एप्लाई कीज़ेगा अगर आप जेका सब्सक्राइब के तियारी कर रहे हो या आनले किसी इग्जाम के तियारी करना चाहते हो प्लसमेट आपको बता दिया अगर आपको फिल की टैंशन है मैक्सिमम फिल रूपीज है और इसके त्यारी करने पर कोई लॉस्ट भी नहीं रहने वाले एक्जामरेशन आपको जम्मू में बन जाएगा शांब में बन जाएगा तो वह टैंशन लिनी के भी ज़रूरत नहीं ह और ऐसे से टैंथ पास की त्यारी कर रहे होगर टैंथ पास विकेंशन सुल त्यारी करना चाहते हो हमारे दूसरे यूट्यूब चैनल बर इसकी क्लासिस भी कंटिनू चलते रहे हैं थैंक्यू जाहिंद